Hello and welcome back दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में, जिसका नाम है Anurag law Classes. और हम पढ़ रहे हैं इंडिया का constitution और आज हम पढ़ेंगे आर्टिकल 25 से लेके 28 तक, जो हमें बताता है freedom of religion के बारे में। तो हमारे constitution में सबसे पहले हम religion के बारे में कुछ जानकारी ले लेते हैं। तो हमारे constitution में फोर्टी सेकेंड जब अमेंडमेंट हुआ था, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जब हुआ हमारे constitution में, तो उसकी वजह से हमारे constitution में तीन शब्द जोड़े गए थे, जिसमें कि एक शब्द था सेक्युलर, जिसमें कि एक शब्द था सेक्युलर, और ये हमारे प्रियम्बल में जोड़ा गया था। और ये स्टेट को कहता है कि आप जो है सारे religion को प्रोटेक्ट करेंगे, मगर किसी भी religion में इंटरफेयर नहीं करेंगे। अब इसमें केस आ जाता है एक एस आर बोम्मई का केस। एस आर बोम्मई का केस आ जाता है, S R Bommai versus Union of India. इसमें बताया गया था कि सेक्युलरिज्म जो है एक बेसिक फीचर है constitution का, और स्टेट को सारे religion को इक्वली, इक्वली ट्रीट करना है। और religion जो है एक इंडिविजुअल की फेथ होती है। इसमें religion के बारे में बताया गया था कि इसमें बताया गया था कि religion जो होता है वो एक इंडिविजुअल की फेथ होती है और उसे कभी भी सेक्युलर एक्टिविटी के साथ मिक्स नहीं करना चाहिए। और जो सेक्युलर एक्टिविटी होती हैं वो स्टेट द्वारा रेगुलेट की जा सकती हैं लॉ, लॉ के द्वारा। और स्टेट कभी भी किसी भी religion को, स्टेट जो है ना ही एंटी religion है ना ही प्रो religion है, और स्टेट हमेशा न्यूट्रल रहती है और सारे religion को इक्वली ट्रीट करती है। अब हमारा नेक्स्ट केस आ जाता है संतो, Santosh, Santosh Kumar versus ministry of HR department. Santosh Kumar versus ministry of HR department. तो इसमें हमें बताया गया था, सुप्रीम कोर्ट ने ये हेल्ड करा था कि जो सीबीएसई में संस्कृत लैंग्वेज पढ़ाते हैं ये सेक्युलरिज्म के ख़िलाफ़ नहीं है, है ना। ये जो है जो स-, जो संस्कृत लैंग्वेज है वो एक ए-, एशियन, एक आर्यन लैंग्वेज है, पुरानी एशियंट आर्यन लैंग्वेज है। और कोर्ट ने ये डायरेक्ट करा कि सीबीएसई को छः तीन महीने के अंदर अंदर नेसेसरी अमेंडमेंट करने पड़ेंगे अपने सिलेबस में, और संस्कृत को एक इलेक्टिव सब्जेक्ट चुनना पड़ेगा। फिर इसमें हमारा नेक्स्ट केस आ जाता है अरुणा रॉय का केस। अरुणा रॉय में क्या हुआ था, अरुणा रॉय के केस में क्या हुआ था कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बनाई गई थी 2002 में, जो कि बताता था कि जो इस पॉलिसी में चिल्ड्रन बच्चों को वेस, बे, बेसिक एजुकेशन के साथ साथ वैल्यू बेस्ड एजुकेशन भी दी जाएगी। और इसमें बताया गया था कि बच्चों को सब religion के बारे में भी पढ़ाया जाएगा। तो ये कंटेंशन उठी कि ये तो article 28 का उल्लंघन है। तो इसमें कोर्ट ने ये हेल्ड करा कि जो इस एक किसी भी religion की स्टडी होती है वो स्कूल एजुकेशन के अगेंस्ट नहीं है और ये सेक्युलर फिलॉसफी के अंदर आता है। अब हम पढ़ते हैं अपना article 25। अब हमें religion की जानकारी हो गई है तो अब हम पढ़ लेते हैं अपना article 25। article 25 का क्लॉज 1 जो है वो गारंटी देता है, क्लॉज 1 जो है वो गारंटी देता है सब पर्सन को कि आप कोई भी, कोई भी religion चुन सकते हैं, कि आप कोई, कोई भी religion चुन सकते हैं, प्रोफेस कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं और प्रोपोगेट कर सकते हैं। तो अ, कोई भी religion को आप चुन सकते हैं, उसे फॉलो कर सकते हैं और उसके बारे में आप कोई भी यात्राएँ निकाल सकते हैं। और ये जो राइट है ये पूरा का पूरा एब्सोल्यूट नहीं है, इस राइट के ऊपर भी रेस्ट्रिक्शन है। और इस राइट के ऊपर रेस्ट्रिक्शन कब लगाई जाती है? जब पब्लिक ऑर्डर और मोरालिटी और पब्लिक हेल्थ के ख़िलाफ़ अगर आप कर रहे हैं तो आपके जो राइट है इसको प्रोफेस करने की, अपने religion को प्रोपोगेट करने की, इस पर रेस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती है। article 25 में क्लॉज 2 जो आता है इसमें ए और बी दे रखा है हमें। ए और बी में हमें बता रखा है कि स्टेट के पास, स्टेट को ये पावर है कि वो लॉ बना सकती है। तो स्टेट के पास जो पावर है वो रेगुलेट करने की और रेस्ट्रिक्ट करने की पावर है। और क्या कहते हैं, सोशल वेलफेयर और रिफॉर्म के लिए उसे कानून बनाने पड़ेंगे। तो पहले में हमें बता रखा है कि जो स्टेट है वो रेगुलेट कर सकती है, रेस्ट्रिक्ट कर सकती है किसी भी इकोनॉमिक, फाइनेंशियल, पॉलिटिकल या कोई भी सेक्युलर एक्टिविटी को जो कि रिलीजियस प्रैक्टिस के साथ जुड़ी हुई है। और क्लॉज 2 में हमें प्रोवाइडेड में बता रखा है कि प्रोवाइडिंग कि वो सोशल वेलफेयर और रिफॉर्म के लिए होनी चाहिए और हिंदू रिलीजियस इंस्टीट्यूशन स्टेट को खुलवाने चाहिए, है ना। सब, सब हिंदू सेक्शन के लिए उन्हें क्या कहते हैं, खुलवाने चाहिए। इसमें हमारा केस आ जाता है N Aditya versus Travancore Devaswom board. इसमें क्या हुआ था कि जो पुजारी होते थे वो ये कहते थे कि हम ही बनेंगे जो है ब्राह्मण, है ना। तो इसमें ये कहा गया कि नॉन ब्राह्मण भी टेंपल के पुजारी बन सकते हैं अगर उनके पास सफिशिएंट नॉलेज है तो वो तो नॉन ब्राह्मण भी टेंपल के पुजारी बन सकते हैं। ये हमें बताया गया था N Aditya versus Travancore versus Travancore Dev Devaswom board Devaswom board. और इसमें फिर हमारा नेक्स्ट केस आ जाता है इस्माइल फारूकी का, Ismail Faruqui versus Union of India. तो यूनियन ऑफ, इसमें Ismail Faruqui versus Union of India में ये हुआ था कि स्टेट ने कहा था कि उसके स्टेट के पास क्या कहते हैं सॉवरेन पावर है कि वो किसी भी चर्च को, मॉस्क को या टेंपल को एक्वायर कर सकती है, और अगर स्टेट को लगता है कि लॉ के मेंटेनेंस के लिए ये काम ज़रूरी है तो स्टेट क्या कहते हैं एक्वायर कर सकती है, और ये article 25 और article 26 का वायलेशन नहीं होता है, है ना। इसमें स्टेट एक्वायर कर सकती है। और राइट टू वर्शिप जो होता है ये एक एसेंशियल पार्ट तो होता है ये religion का, है ना, मगर ये इस बात को इंक्लूड नहीं करता कि आप कहीं भी अपने राइट टू, अपने right to religion को, वर्शिप को कहीं भी करने लग जाएं। और इसमें ये एक बात और आती है, दो केस हैं हमारे, हमारे दो केस हैं, मौलाना मुफ्ती वर्सेस वेस्ट बंगाल और एक है हमारा church of God versus K K R M C. तो इसमें हमें बताया था कि इन दो केस में बताया गया था कि ये जो लाउड स्पीकर लगा देते हैं ये ये जो है नॉइज़ पॉल्यूशन होता है और ये religion के अंदर एसेंशियल पार्ट नहीं है। इसमें जो है लाउड स्पीकर और माइक्रोफोन पे बैन लगा दिए गए थे और जो है ये article 25 का वायलेशन नहीं होता है। मतलब आप वर्शिप तो करते कर सकते हैं मगर बेफिजूल की लाउड स्पीकर के द्वारा और माइक्रोफोन के द्वारा आप उसकी, आप बेमतलब की शोर नहीं मचा सकते, जिससे कि नॉइज़ पॉल्यूशन होता है। और कोई भी पर्सन जो है नॉइज़ पॉल्यूशन या फिर डिस्टरबेंस ऑफ पीस क्रिएट करने के लिए अलाउ नहीं होता है। इन दो केस में ये बताया गया था कि noise pollution in name of religion is not allowed. अब हमारा एक केस आ जाता है A S Narayan versus Andhra Pradesh. इसमें बताया गया था कि जो religion होता है वो बाइंड करता है इंसान को अपने सुपर पावर के साथ, और जो religion का जो मैटर है ये पर्सनल फेथ और पर्सनल बिलीफ के ऊपर होता है। अब हमारा नेक्स्ट केस है Bhuri versus Jammu Kashmir, Bhuri versus Jammu Kashmir.
तो इसमें हमें बताया गया है भूरी वर्सेस जम्मू कश्मीर में ये वैष्णो देवी श्राइन केस भी इसे कहा जाता है। इसमें बताया गया था कि जम्मू कश्मीर वाता माता वैष्णो देवी श्राइन एक्ट एक निकाला गया था, उसकी वैलिडिटी के लिए ये केस आया था और इसमें ये प्रोविज़न इनेक्ट करा गया था बेटर मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन के लिए कि अब क्या कहते हैं, टेंपल में गवर्नमेंट के एम्प्लॉय एम्प्लॉय द्वारा पंडितों को लगाया जाएगा। तो इसमें ये चैलेंज करा गया कि ये जो एक्ट है ये वायलेटिव है फंडामेंटल राइट का, क्योंकि इसमें right to freedom of religion article 25 और 25, 25 और 26 का ये वायलेशन कर रहा है। और ये एक्ट जो है अबॉलिश कर रहा है जो हायरिडिटी पोस्ट होती है प्रीस्ट में, कि जैसे बाप होता है वो वो बाप पंडित था उसका, मैं माता वैष्णो देवी के मंदिर में वो पंडित था, तो उसका बेटा फिर पंडित बनेगा, फिर उसका बेटा पंडित बनेगा, तो ये हायरार्की पोस्ट को अबॉलिश कर रहा था ये एक्ट। तो इस प्रोविज़न में जो एक्ट था इसमें एक प्रोविज़न बनाया गया था कि अब जो पंडित होंगे वो स्टेट गवर्नमेंट द्वारा अपॉइंट किए जाएँगे। और से और सुप्रीम कोर्ट ने फिर इसमें ये हेल्ड करा कि जो जो पंडितों की सर्विस होती है ये एक सेक्युलर एक्टिविटी है जो कि स्टेट द्वारा रेगुलेट की जा सकती है। ठीक है, मगर इसमें जो फोर्स्ड कन्वर्जन है वो अलाउड नहीं था। अब हम पढ़ लेते हैं इसके रेस्ट्रिक्शन। तो article 25 क्लॉज टू ए में हमें रेस्ट्रिक्शन दे रखी है इसकी। इसमें रेस्ट्रिक्शन में हमें बता रखा है टू ए में हमें रेस्ट्रिक्शन दे रखी है। तो इसमें रेस्ट्रिक्शन में इकोनॉमिक और फाइनेंशियल चीज़ों पे रेस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती है और पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी और हेल्थ के लिए भी रेस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती है। इसमें क्या कहते हैं, सिर्फ फ्रीडम टू प्रैक्टिस उन्हीं के ही उन्हीं तक ही है जो कि इन एक्टिविटी को, इन एक्टिविटी का जो एसेंस है उनके religion में है और ये सेक्युलर एक्टिविटी को कवर नहीं करता है। इन इसका केस है मोहम्मद हनीफ कुरैशी वर्सेस बिहार। तो मोहम्मद हनीफ कुरैशी में ये क्लेम किया गया था कि जो गाय भैंस होती है, काऊ होती है, जो काऊ जो काऊ होती है, जो ने बकरा ईद पे क्या कहते हैं सेक्रीफाइस किया जाता है, तो कोर्ट ने ये ये क्लेम किया था कि जो काऊ का सेक्रीफाइस किया जाता है ये सही होता है बकरा ईद पे, मगर कोर्ट ने ये रिजेक्ट कर दिया और ये कहा गया कि सेक्रीफाइस जो होता है बकरियों का और काऊ का ये एसेंशियल पार्ट नहीं होता है और इसे प्रोहिबिट किया जा सक किया जा सकता है लॉ द्वारा। ठीक है, और ये क्या कहते हैं, सिर्फ ये स्टेट रेगुलेशन द्वारा प्रैक्टिस किया जा सकता है अगर चाहें तो।
अब हम पढ़ लेते हैं आर्टिकल। अब क्लॉज बी जो है वो सेकंड रेस्ट्रिक्शन देता है हमें। क्लॉज बी हमें सेकंड रेस्ट्रिक्शन देता है कि जो भी सो जो भी लॉ होंगे जो स्टेट बनाएगी वो सोशल वेलफेयर और सोशल रिफॉर्म के लिए होने चाहिए। ठीक है, इसमें स्टेट को कहा गया है कि जो सोशल प्रैक्टिस हैं जो कि कंट्री में कंट्री में चल रही हैं उनके ख़िलाफ़ कोई लॉ नहीं बनाएगा, उनके साथ चल के वो लॉ बनाएगा। और ये किसी भी जो ऐसा लॉ बनाएँगे वो किसी भी religion के एसेंस को नहीं बदलेगा, वो अफेक्ट नहीं करेगा। और अगर कहीं भी क्या कहते हैं सोशल वेलफेयर और रिफॉर्म में या रिलीजियस प्रैक्टिस में कहीं भी टकराव उठता है तो religion के ऊपर religion जो होगा वो उसके लॉ चलेंगे, ना कि स्टेट के लॉ चलेंगे। Article 26 article 26 पढ़ लेते हैं हम। article 26 में हमें बता रखा है freedom to manage religious affair. तो आप जो है अपने रिलीजियस अफेयर भी आज़ादी से मैनेज कर सकते हैं। और इसमें ये जो रेस्ट्रिक्शन दे रखी हैं वो पब्लिक ऑर्डर, मॉरलिटी और हेल्थ के ऊपर दे रखी है कि अगर इन सब का आप फॉलो नहीं करेंगे तो आपका ये जो राइट है इसे रेस्ट्रिक्ट किया जा सकता है। इसमें हमें राइट दे रखा है कि आप एस्टेब्लिश कर सकते हैं कोई भी इंस्टीट्यूशन और चैरिटेबल पर्पज़ के लिए और उसके अफेयर मैनेज कर सकते हैं और कोई मूवेबल इमूवेबल प्रॉपर्टी एक्वायर कर सकते हैं और एडमिनिस्टर कर सकते हैं कोई भी प्रॉपर्टी को रिलीजियस पर्पस के लिए। article 25 जो है वो एक इंडिविजुअल राइट देता है और article 26 जो है वो हमें एक ऑर्गेनाइज्ड बॉडी के बारे में बताता है। article 26 को सेटिस्फाई करने की तीन कंडीशन है हमारे पास। तो उसमें पहली कंडीशन जो है वो कलेक्शन ऑफ इंडिविजुअल है। ठीक है, इसमें जो मैंने आपको बता दिया कि ये सब आप कर सकते हैं। और इसमें जो article 26 की पहली जो कंडीशन है वो है कलेक्शन ऑफ इंडिविजुअल, के इंडिविजुअल का एक कलेक्शन होना चाहिए, कुछ लोग होने चाहिए और उन सब की एक ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए जिनका ऑब्जेक्ट जो है वो कॉमन होना चाहिए और उनका एक सेपरेट नाम होना चाहिए। अब इसमें हमारा केस आ जाता है ब्रह्मचारी सिद्धेश्वर शाह, ब्रह्मचारी सिद्धेश्वर शाह वर्सेस वेस्ट बंगाल। तो ये हमारा केस है, इसे क्या कहते हैं, रामकृष्ण मिशन केस भी कहते हैं। रामकृष्ण रामकृष्ण मिशन केस भी कहते हैं। इसमें क्या हुआ था, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा गया था कि जो रामकृष्णा के फॉलोअर हैं ये एक इंडिविजुअल हैं, कलेक्शन ऑफ इंडिविजुअल हैं और इन सब की एक ही आस्था है। तो और ये सब क्या कहते हैं, इनका नाम है, इनका एक नाम है रामकृष्ण फाउंडेशन। तो इन्हें इन्हें क्या कहते हैं, ये एक सेपरेट वो है, सेपरेट ऑर्गेनाइजेशन है ये हिंदुओं की। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट, तो इन्होंने ये कहा था कि हम article 26 के अंदर अपना राइट क्लेम कर सकते हैं, ठीक है, कि ये एंटाइटल हैं और ये हिंदू हिंदू डिनोमिनेशन के अंदर आते हैं, हिंदू religion के अंदर एक इनकी एक डिनोमिनेशन है, एक सेपरेट नाम है, तो ये एंटाइटल कर सकते हैं अपना फंडामेंटल राइट article 26 के अंदर। तो article 26 के ए में हमें बता रखा है कि आप मैनेज कर सकते हैं इंस्टीट्यूशन को और चैरिटेबल पर्पस के इंस्टीट्यूशन को, है ना, रिलीजियस और चैरिटेबल पर्पस के इंस्टीट्यूशन को आप कर सकते हैं। इसमें क्या कहते हैं, सारी जितनी भी रिलीजियस डोमिनेशन है वो सारी की सारी एस्टेब्लिश और मेंटेन कर सकती हैं इन इंस्टीट्यूशन को जो कि चैरिटेबल पर्पस के लिए है। इसमें हमारा केस आ जाता है अजीज़ बा, Aziz Badshah versus Union of India. Aziz Badshah versus Union of India. इसमें हमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी है वो मुस्लिम माइनॉरिटी द्वारा एस्टेब्लिश नहीं करी गई है, तो ये अपना जो article 26 के अंदर राइट है ये क्लेम नहीं कर सकती। जो मुस्लिम यूनिवर्सिटी है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, वो पार्लियामेंट द्वारा स्टैच्यू द्वारा एस्टेब्लिश करी गई है। सेकंड हमें बता रखा है कि आप मैनेज कर सकते हैं जो भी अपना रिलीजियस मैटर है और अफेयर है, ठीक है। तो इसमें हमें बता रखा है कि जो भी रिलीजियस डोमिनेशन बनाई जाएंगी, जो भी इंस्टीट्यूशन होंगे, वो अपने अफेयर को खुद मैनेज और कर मैनेज कर सकती हैं। इसमें स्टेट के कोई इंटरफेयर नहीं करेगा जब तक कि पब्लिक ऑर्डर, हेल्थ और मोरालिटी पे मोरालिटी पे फ़र्क पड़ नहीं पड़ रहा है। अगर आप कोई मतलब ऐसा काम करते हैं इंस्टीट्यूशन बना के कि कह देते हैं तो हमारा रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है और वहाँ पे आप मतलब लड़कों को हथियारों की वो देने लग जाएं ट्रेनिंग और कहें कि ये तो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है, तो आप ऐसा नहीं कर सकते। तो जो भी रिलीजियस डोमिनेशन होता है वो कंप्लीट फ्रीडम एंजॉय करता है अपने जो भी राइट और सेरेमनी होते हैं, उनके जो राइट और सेरेमनी होते हैं वो वो डिसाइड कर सकता है, है ना, जो कि उनके religion के लिए ज़रूरी होते हैं। और कोर्ट सिर्फ ये डिसाइड कर सकता है कि ये जो राइट और सेरेमनी ये कर रहे हैं ये इस religion के लिए एसेंशियल है या नहीं है।
ठीक है, अब सी में आ जाते हैं। सी में हमें बता रखा है कि आप मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी भी एक्वायर कर सकते हैं। तो सी और डी जो है हमारा तकरीबन तकरीबन सेम ही है कि आप इसमें पहले तो एक्वायर कर सकते हैं कि ख़रीद और बेच सकते हैं, और इसमें बता रखा है कि आप उसको एडमिनिस्टर भी कर सकते हैं अकॉर्डेंस विद लॉ। तो इसमें हमें ये बता रखा है कि आप एडमिनिस्टर भी कर सकते हैं और ये जो है ये लिमिटेड राइट है जो कि रेगुलेट किया जा सकता है स्टेट द्वारा। अब पढ़ लेते हैं हम article 27। article 27 में फ्रीडम बता रखा है टैक्स, टैक्स से कि आप किसी भी religion के ऊपर टैक्स नहीं लगा सकते, है ना। और इसमें ये बता रखा है कि हमें कि जो भी पर्सन है उसके कम, उसको कंपेल नहीं किया जा सकता कि आप इस religion को प्रमोट या मेंटेन करने के लिए टैक्स दीजिए। और जो भी अगर इसे, अ, क्या कहते हैं एम्फसाइज करता है तो वो सेक्युलर नहीं माना जाएगा। और अगर कोई मतलब पॉलिसी बनाता है, अ, कोई पॉलिसी बनाता है और पब्लिक फंड लेता है अपने religion के प्रमोशन के लिए तो वो उसमें लाइबल होगा। इसमें हमारा केस आ जाता है रतिलाल वर्सेस मुंबई। रतिलाल, रतिलाल का केस है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये हेल्ड करा था कि जो टैक्स का नेचर है वो कंपलसरी एक्सट्रैक्शन ऑफ मनी होता है पब्लिक से। पब्लिक अथॉरिटी जो है वो कंपलसरी लेती है पब्लिक से, है ना। और ये क्या कहते हैं किसी भी पब्लिक पर्पस के लिए यूज़ किया जा सकता है, मगर किसी भी रिलीजियस पर्पस के लिए आप टैक्स नहीं ले सकते हैं। अब article 28 पढ़ लेते हैं हम। इसमें हमें बता रखा है कि आप किसी भी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन को इसमें प्रोहिबिशन लगा रखा है। article 28 में बता रखा है कि freedom as to attendance at religious institution और religious worship in certain educational institution. इसमें हमें बता रखा है कि कोई भी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन, रिलीजियस इंस्टीट्यूशन जो है उसमें आप जा सकते हैं और उसे अटेंड कर सकते हैं और वहाँ पे वर्शिप कर सकते हैं। article 28 का क्लॉज 1 हमें बताता है कि जो भी religion, जो भी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है वो, वो क्या कहते हैं एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन भी बनाए जा सकते हैं जो कि स्टेट फंड पे चलेंगे होली या फिर पार्टली। जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है उन्हें एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन भी बनाया जा सकता है और ये उन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन पे लगता है जो कि स्टेट द्वारा चलाए जाते हैं और वो किसी एंडोर्समेंट ऑफ ट्रस्ट के अंदर होते हैं जो कि रिलीजियस इंस्टीट्यूशन द्वारा चलाया जाता है ट्रस्ट। ठीक है, जो भी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन द्वारा ट्रस्ट चलाया जाता है उसके ऊपर स्टेट स्कूल या स्कूल जैसे कुछ बना देती है।
ये हमें बताया गया है और को, कोई भी पर्सन को इसमें नहीं रोका गया है इस इंस्टीट्यूशन में पढ़ाई करने से। कोई भी कोई भी बच्चा इन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में, चाहे वो उस एजुकेशन का ना भी, चाहे वो उस religion का ना भी हो, तब भी वो उस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में पढ़ सकता है। article 28 में जो है चार तरीके के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन हमें बता रखे हैं। तो हमें पहला तो बता रखा है कि जो इंस्टीट्यूशन होंगे वो या तो वो पूरी पूरी तरीके से स्टेट की द्वारा स्टेट के द्वारा चलाए जा रहे हैं, या तो फिर उन इंस्टीट्यूशन को स्टेट द्वारा रिकॉग्नाइजेशन मिली हुई है, या फिर थर्ड हमें बता रखा है कि वो जो इंस्टीट्यूशन है उन्हें स्टेट द्वारा फंड मिलते हैं, कुछ फंड मिलते हैं, एड मिलती है, या फिर फोर्थ हमें बता रखा है कि जो इंस्टीट्यूशन है उनको मतलब स्टेट द्वारा तो उनको स्टेट द्वारा चलाया जाता है। इसमें हमारा केस आ जाता है, अरुणा रॉय का केस आ जाता है। ये हमने पहले भी पढ़ा है पहले पिछले वीडियो में। अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। ये हमारा अरुणा रॉय का केस है। इसमें नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बनाई गई थी जो कि चिल्ड्रन को बेसिक बेसिक वैल्यू ऐड कर रही थी उनके एजुकेशन में, और religion के ऊपर स्टडी हो रही थी। और इसमें ये बताया गया था कि जो भी religion है उनकी स्टडी करना एक फ़िलॉसफी की तरह होता है और एक फ़िलॉसफी पढ़ने जैसा होता है, और ये article 28 का वायलेशन नहीं करता है। और आप किसी भी religion की स्टडी कर सकते हैं क्योंकि वो एक religion जो है एक फ़िलॉसफी को दर्शाता है। तो अगर आप मेरी वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं तो आपका धन्यवाद। नेक्स्ट हम आगे 29 और 30 नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Thank you.